पियमोदी आज एक दिन के बिहार दौरे पर हैं पटना में अवजुद कारकर में पियमोदी और उनके मुखर विरोधी बिहार के मुख्यमंतुर नितीश कुमार एक मंच पर है पियमोदी की आज होने वाली रैली से पहले तीन संदिक जो लोगों को हिरासत में लिया गया है आई बी ने अलर्ट जारी किया है कि आज बिहार दौरे के दौरान पिधार मंतुरी नरीनर मोदी पर प्रसिक्षित माववाधी महिला को मानव बं के तौर पर उनके खलाफ इस्तिमाल की आ जवा सकता है तीन साल का कारेकाल पूरा होने पर आश्पती परना मुखर जी आज राश्पती भावन में डिनर देंगे चुछ में पीम मोदी कॉंग्रेस अजेक्ष सोनिया गांधी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केच्रिवाल शामिल होंगे जमु कश्पीर में बादल फटने के बाद आई बार में दो बच्चों की मौत हो गई जबकी नौग हायल हो गई घाटे के बाल चाल में बादल फटने की घटना होई दिल्ली पुलिस अर्ट बियस बसी ने एक बेहत वगड़े बयान में कहा कि यदि दिल्ली पुलिस दिल्ली सरकार के हाथों में आ जाए तो वहराज़ानी दिल्ली के इतियास का सब दुर्भाद पून दिन होगा चुकिस्सा और परवार कल्यार राजमंत्वी से शंक्राल मानजी ने खिलाडी को के मौत के मामले में सीधे सीधे पीम नरिंडर मोदी को जिम्मेदार बता दिया बरेली में छेड़खानी के डर से सहमी लड़कियों को महिला आयोग ने धमकाया साहस बनानी के बजाए शादी नहीं होने का दिखाया खौफ नौड़ा के सेक्टर 93 में एक महिला ने अपने यहां काम करने वाली नाबालिक को जम कर पीजा और उसको बंधक बना लिया बर्वांपुर के सुरा अस्पताल में एक बार फिर डॉक्टरों की अमान विता सामनी आई है जमार पीच में घाल महिला को घंटों तक डॉक्टरों ने इमर्जिंसी बॉर्ड के सामने फर्ष पर लेटने को मजबूर कर दिया कनोज में एक दर्णार सरकासे में एक यूवक की मौत हो गई मामला सदर कोतवाली के नई कच्रहरी का है जहां टेंपो अनिंट्रिट होकर पलट गया जुसमें टेंपो सवार यूवक की मौत हो गई बाराइस के थाना इलाके में मोतिपूर इलाके में बॉर्डर पर तैनाथ SSB के जवानों ने घेरा बंदी कर चार नेपाली तसक्रों को गरफतार कर लिया आपुर में शराब के नश्य में दोत्य पती ने पत्नी पर चापू से हमला कर गया जुससे पत्नी की घटना अस्ताल पर ही मौत हो गई आशराम मामली में मारे गए गवा आखिल गुपता अत्याकान मामली की जवान सिपसी व्याई करेगी स्रीबाई जाच की संसुतिक ये जवाने का परिवार ने स्वागत किया है लखनों की बीज़ाई इलाके में गारे ओवर टेक करने को लेकर एक भूमाफी अमारा अजगंज में तैनाथ सियो से भिर गया बात इतनी बर गई कि उसने गारी से राइफल निकाल सियो के सामने ताबर तोड का एराउंड फारिंग कर डाली मेरट के मादफ पूर सेक्टर दो में दो लड़कियों के बीच मामुली कास्वूनी को लेकर जगरा हो गया और जगरा इतना बढ़ गया कि दोनों लड़किया आपस में भिर गए चंपावत में टनकपुर में पूर्णागरी मार्पर किरोडा के पार करते समय पांच लोग बरसाती नाले में भैगए जिसमें से दो लोग भार आ गए जबकि दो बच्चों समय तीन लोगों का भी तक पता नहीं चल सका है रुड़की के जस्तों वाला गाउं के पास खेत में खेलते हुए चार साल के बच्चे को गुलदा ने अपना शिकार बना डाला सूचना मिलने पर वनुभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे वेलकम बैक में नस्रुदीन शाह अंधे पात्र बने दिखाई देंगे वह एक खतरनात डौन बने है जिसकी पुलिस को तलाश है एश्वरे राय बच्चन तबेज खराब होने के बावजूद अपनी आगामी फर्म जज़वा की शूटिंग कर रही है पिश्वे सप्ता एश्वाइरल फीवर हो गया था लेकिन उन्हें ज़वा शूटिंग ज़ारी अर्खा राजमीती से रितेश देश्मुक का नाता पुराना है उनकी पिता स्वर्गय विलास राव देश्मुक के कदावर राजमीतिग्य थे और केंदरे मंत्वी थे रितेश का कहना है कि वो राजमीती समझते हैं और ये उन्हें अच्छी भी लगती है कंगना रनौत को उनके फैशन और स्टाइल के लिए प्रशन स्कूगी तारिफे तो मिलती ही हैं गाई का सोफी जौध्री ने भी कंगना को सबसे स्टाइलिश बताया है प्रती सेनल आने वाली 27 जुलाई को 25 साल की हो जाएंगी इस खास मौके पर वे अपने पैरेंट्स के साथ सेलिबरेट करेंगी